Audio Jungle.
केंद्र की एनडीए सरकार और उसकी नोटबंदी सहित गलत नीतियों के विरोध में राजद सुप्रीमो lalu yadav ने 8 नवंबर को पटना सहित पूरे बिहार में रैली करने का ऐलान किया है। इस बारे में lalu yadav ने दैनिक जागरण के संवाददाता काजल से विशेष बातचीत की। प्रस्तुत हैं प्रमुख अंश। प्रश्न राजद की इस रैली का मुख्य उद्देश्य क्या है? उत्तर 8 नवंबर को ही पूरे देश में केंद्र सरकार ने नोटबंदी का ऐलान किया था और अब एक साल पूरा हो रहा है। हम पूरे बिहार में रैली करेंगे और उसके माध्यम से एनडीए वालों से पूछना चाहते हैं कि इससे क्या फायदा हुआ। इस तानाशाही फैसले से जनता को जो परेशानी हुई है उन सब का जवाब देना होगा। नोटबंदी की वजह से छोटे-छोटे व्यापारी परेशान हुए हैं, उद्योग धंधे चौपट हो गए हैं। बिहार में कई छोटे-छोटे दुकानदारों ने अपनी दुकान बंद कर दी है। गरीब लोगों की परेशानी से इन्हें कोई मतलब नहीं है। ये अमीर लोगों को फायदा पहुंचाने के लिए काम करते हैं और कहते हैं अर्थव्यवस्था सुधर गई। उत्तर सभी जानते हैं कि केंद्र सरकार के खिलाफ कोई आवाज बुलंद कर सकता है तो वो है lalu yadav. हंसकर देख लीजिए, देश की तमाम जांच एजेंसियों को lalu yadav के पीछे लगा दिया गया है। खुलासे पर खुलासे कर रहे हैं बिहार में बैठे लोग, लेकिन इन सब की गीदड़भभकी से lalu yadav ना कभी डरा था और न डरेगा। जांच एजेंसियां भी क्या करेंगी जो सत्ता में बैठे लोग कहते हैं, एजेंसियां भी अपना काम कर रही हैं। इन्हें पता है कि lalu yadav को हरा नहीं सकते तो उसका मनोबल तोड़ो, उसे बदनाम करो। पूरे परिवार के पीछे पड़ा है सब, लेकिन होने वाला कुछ नहीं है। इन्हें पता है कि lalu yadav समझौता करने वाला नहीं है, इसलिए परेशान करने में लगे हैं। देखते हैं कितना परेशान करते हैं। उत्तर देश का माहौल इन लोगों ने बिगाड़ दिया है। राम रहीम को मुद्दा बनाते हैं तो कभी अयोध्या के मसले पर लोगों को भड़काते हैं। देश में प्रेम सौहार्द भाईचारा खत्म कर धर्म के नाम पर राजनीति हो रही है। देश की शांति इन लोगों ने खत्म कर दी है। हमारा देश शांति प्रिय देश है, अतिथि को देवता समझते हैं हम लोग, लेकिन जब से केंद्र में ये सरकार बनी है तब से पूरी व्यवस्था खराब हो गई है। ये लोग एक भाई को दूसरे से लड़वाने की ही राजनीति करते आए हैं और यही इनका मुख्य उद्देश्य है। लेकिन lalu yadav इन लोगों से आखिरी दम तक लड़ता रहेगा। एक बार आडवाणी का रथ रोके थे और अब जब तक मोदी की सरकार का रथ रोक नहीं देते चैन से नहीं बैठेंगे। हम इनके बुने मकड़जाल को उधेड़ेंगे और इनकी नीतियों का पर्दाफाश करने के लिए सीना तान के इनका सफाया करने के लिए कमिटेड हैं। lalu yadav ने कभी दूसरे लोगों की तरह इसकी चिंता नहीं की राज रहेगा या जाएगा। उत्तर बिहार में महागठबंधन टूटा कहाँ है जदयू शरद यादव जी का है और वो हमारे साथ हैं और रहेंगे। कांग्रेस हमारे साथ थी और है, बाद बाकी तो सब बीजेपी है और जो भी छोटी मोदी राज्य में पार्टियां थी उनका बीजेपी में विलय हो गया, वो बीजेपी होगी। बिहार में महागठबंधन और मजबूती से काम करेगा और जुमले की सरकार और पलटू राम के खिलाफ अब सभी एकजुट हैं और अब इनकी सत्ता जाने वाली है। इसलिए ये सब डरे सहमे हैं। जनता को धोखा देने वाले इन सभी लोगों को अब जनता सबक सिखाएगी।